नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Exam Book चैनल में। दोस्तों, इस video में हम आपको बताएंगे कि primary teacher जो होता है, असिस्टेंट primary teacher और sub inspector, इसमें आपका क्या डिफरेंसेस होते हैं और ये जॉब कैसी है। अगर आपको कल को कंफ्यूजन पैदा हो जाए कि इन दोनों जॉब्स में से मुझे कौन सी जॉब करनी है, तो ये वीडियो आपके लिए आपको सारे डाउट जो है ये क्लियर कर देगी। इस video में हम कवर करेंगे कि दोनों को, दोनों जो जॉब्स हैं उनका नेचर क्या है, उनका नेचर ऑफ जॉब्स क्या है, दूसरा Work क्या करते हैं, SALARY क्या होती है, Promotion क्या होते हैं, हॉलीडेज कैसे मिलते हैं इनमें, और आपका वर्किंग आवर कितने होते हैं, ये सारी चीज़ें हम कवर करेंगे। और मैं आपको ये भी इस video में बताऊंगा कि आपके लिए कौन सी सबसे सूटेबल जॉब है, कि अगर आपको कंफ्यूजन पैदा है तो आप इस video को देखिए और उसके बाद आपको क्लियर पता चल जाएगा कि आपको कैसी जॉब चाहिए। इस video के माध्यम से मैं ये कतई मेरा बिल्कुल भी ये आ, मोटिव नहीं है कि मैं किसी भी जॉब, इन दोनों जॉब में से किसी भी जॉब को मैं नीचा दिखाना चाहता हूँ। देखिए, जब भी हम किसी भी गवर्नमेंट सेक्टर की जॉब करते हैं, चाहे वो फोर्थ क्लास में जो सफाई कर्मचारी से लेके टॉप लेवल के जो आईएएस होते हैं, वहाँ तक के सारे के सारे जो भी आपके जो, जो भी जॉब करते हैं, जो भी वो जॉब्स हैं, वो सब के सब कंट्री सर्विस कर रहे हैं, देश सेवा कर रहे हैं, वो हर तरीके से देश सेवा कर रहे हैं। वो हमारे समाज का ऐसा स्ट्रक्चर है कि हम लोग जो हैं वो क्लासेस के हिसाब से जॉब्स को देखते हैं कि नहीं ये अगर फोर्थ क्लास में है तो ये अरे ऐसा ही है और भाई आईएएस ये होता है। ऐसा फॉरेन वगैरह कंट्रीज़ में ऐसा कुछ भी सिस्टम नहीं है, तो हम उस तरीके से उसको देखते हैं। लेकिन मेरा कहने का बिल्कुल जो सेम मतलब ये है कि ये है कि मतलब आपको जो बयालीस सौ दोनों के दोनों पेमेंट की जो जॉब है, दोनों बयालीस सौ पेमेंट पे आती हैं और कितनी इसमें सैलरीज मिलती हैं, और, और इन दोनों में ही सबसे ज़्यादा जॉब में लोग कंफ्यूजन में रहते हैं कि मैं कौन सी जॉब लूँ। तो दोस्तों इसमें अब हम आगे, और इसमें मैं ये भी बताऊंगा आपको कि कौन सी बेहतर है। मैं पहले, मैंने पहले ही बता दिया आपको कि मैं ये नहीं चाहता हूँ कि मैं किसी भी जॉब को जो है वो आपका नीचा नहीं दिखा रहा हूँ, लेकिन मैं आपको कंपैरिजन करके पूरा बता दूंगा तो आपको खुद समझ में आ जाएगा कि आपका, आपके लिए कौन सी जॉब बनी हुई है और किसे चुनना चाहिए। तो दोस्तों आगे हम बढ़ते हैं। पहला जो पॉइंट है वो ये है SALARY का, ठीक है। पहला पॉइंट है SALARY का। SALARY में देखिए बयालीस सौ पेमेंट की जॉब है, ये दोनों के दोनों सेम पेमेंट पे आती हैं। टीचिंग आपका असिस्टेंट primary teacher और sub inspector Uttar Pradesh police, ये दोनों के दोनों जॉब है वो बयालीस सौ पेमेंट पे आती हैं और दोनों जॉब्स में आपका लगभग वही बयालीस से पैंतालीस के बीच में जो है आपका SALARY, आपको फर्स्ट SALARY लगभग लगभग मिलती है, ठीक है। इतना आपको कंफ्यूजन दूर हो गया। फिर आगे चलते हैं हम, क्योंकि बहुत लोगों को ये नहीं पता होता है कि असिस्टेंट primary teacher और sub inspector जो है वो दोनों सेम पेमेंट पे आपका काम करते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब सबसे जो मेजर पॉइंट है वो है आपका Work का। अब Work में आपका sub inspector का Work पहले आप सुन लीजिए। जैसे sub inspector में क्या होता है, मैंने यहाँ, यहाँ एक, एक लाइन में मैंने खत्म कर दिया, ये एक लाइन का मतलब बहुत बड़ा है आपका। Sub inspector में क्या होता है कि समाज में होने वाली प्रत्येक घटना, कोई भी अगर इंसिडेंट होता है चाहे वो अच्छा हो या बुरा हो, आपका उससे संबंध होगा। ठीक है, अब जैसे समझिए, अच्छाइयों में मतलब ये होता है कि जैसे मेले हैं, मेले मेले और कोई भी अगर आपका कुछ भी इस तरीके की चीज़ जिसमें कि लड़ाई दंगा वगैरह ये सब नहीं होता है, उसमें भी आपको सम्मिलित होना है। भाई अगर कोई जुलूस निकल रहा है तो उसकी सिक्योरिटी की ज़िम्मेदारी भी आपको दी जाएगी। अगर कोई मेला है तो उसकी सिक्योरिटी की ज़िम्मेदारी आपको दी जाएगी। ये कोई नेगेटिव काम तो नहीं है, दोनों पॉजिटिव काम है। उसकी वीवीआईपी ड्यूटी है, उसको उसमें भी sub inspector को लगाया जाएगा। और नेगेटिव में मतलब मर्डर, लूट मार, रेप, आपका छेड़खानी, जितने भी गलत काम इस समाज में होते हैं वो सब में जो है डायरेक्टली इन्वॉल्वमेंट जो होता है वो sub inspector का, मतलब फर्स्ट रिएक्शन जो होता है वो police करती है और police के रूप में sub inspector करता है। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि sub inspector करता है तो कांस्टेबल और ये सब बैठे रहते हैं, नहीं, मैं सिर्फ sub inspector की यहाँ बात कर रहा हूँ। वो तो एक चेन है, वो तो उनके सपोर्टिंग में सबके सब लगे रहते हैं, बट sub inspector एक बिल्कुल एक कड़ी की तरह काम करता है आपका सोसाइटी और police, जो सोसाइटी और police के बीच में जो एक, एक कड़ी है जोड़ने वाली, वो है sub inspector. इसीलिए इसको ज़्यादा पावर्स दी गई हैं सीआरपीसी में और इसीलिए इसको बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण पद माना जाता है। आप एक पावर रुतबे के लिए आप सीओ और ये सब ऊपर आईपीएस वगैरह की जॉब ले सकते हैं, ये होती है जॉब, मानता हूं मैं, बहुत बढ़िया जॉब है भाई, कंट्री रन करते हैं लोग, बट कलम से लिखा हुआ वो sub inspector का ही माना जाता है कोर्ट में। वो अगर सीओ या फिर कोई भी हायर अथॉरिटी लिखेगा उसका वो मान्य नहीं होगा, क्योंकि इन्वेस्टिगेशन पावर जो है वो सिर्फ और सिर्फ sub inspector को दी गई है और किसी को पावर नहीं है। तो अच्छी से अच्छी और बुरी दोनों तरीके की घटनाएँ जो होती हैं वो sub inspector में आती हैं। एक्सीडेंट हो गया है, वहां आपको जाना है। अब आप लेटेस्ट एग्जाम्पल देख लीजिए ना, वायरस जब फैला हुआ है कंट्री में, पूरे वर्ल्ड में, तब उस समय भी कौन काम कर रहा है? police ही आपको चौराहों पर खड़ी दिखती है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ, देखिए डॉक्टर्स भी काम करते हैं, सफाई कर्मचारी भी काम करते हैं, police भी काम करती है, लेकिन 24 फोर आवर्स are जो है वो आपका ड्यूटी किसकी है? police की है। police ही जो कोरोना पेशेंट्स हैं, जो जो कोरोना इन्फेक्टेड है उनको निकाल रही है, police ही इनको निकालने में पत्थर खा रही है, police ही जो है आपका डॉक्टर्स तक आपको पहुंचा रही है, सब कुछ police ही आपका खाने का पीने का सब सारा इंतजाम जो है police ही कर रही है भाई। आपकी सिक्योरिटी का कि भाई ये एरिया सील है, यहाँ यहाँ से बाहर और अंदर कोई नहीं आ सकता, वहां भी police ही खड़ी हुई है। तो कहने का मतलब ये है कि आप शांत माइंड से बैठिए और ये देखिए कि इस सोसाइटी में कौन सा ऐसा ऐसा सेक्टर है या फिर कौन सा ऐसा ऐसी जगह है जहां पर police का इन्वॉल्वमेंट नहीं है। फर्स्ट रिएक्शन किसी भी चीज में हमेशा police ही करती है, ठीक है। तो ये जो होता है उसका work होता है कि भाई अगर आपको आपका जो है दंगा हो गया, police, देखिए मैंने आपको जो मेरी एक वीडियो है UPSI work Promotion, वो उस वीडियो का आप जाके देखिए, उसमें मैंने डिटेल बताया कि UPSI का वास्तव में work क्या होता है, ग्राउंड पे वो क्या काम करता है, तो मैंने उसको बताया, आप जाके देख लीजिए। मैं जो है आई बटन में उसको डाल दूंगा, आप ऊपर आई बटन है उसको क्लिक करके उसमें देख सकते हैं।
तो ये तो हो गया आपका sub inspector का Work. अब आते हैं primary teacher का। देखिए primary teacher क्या करता है? Primary teacher का जो मेजर Work होता है वो होता है आपका टीचिंग, कि भाई जो छः से लेके चौदह साल तक के जो बच्चे हैं, जो हमारे संविधान में आर्टिकल 21 ए में जो हमें अधिकार दिया गया है, उसके अंतर्गत यह है कि छः से चौदह साल तक के बच्चों को सरकार मुफ्त जो है शिक्षा प्रदान करेगी। अब उस शिक्षा के लिए क्या है कि भाई प्राइमरी असिस्टेंट प्राइमरी टीचर्स वगैरह रखे हुए हैं, स्कूल जो है आपके खुले हुए हैं। तो उसमें क्या होता है, इनका प्राइमरी Work जो होता है, मतलब मुख्य कार्य जो होता है वो ये होता है कि आपका टीचिंग करानी है, टीचिंग आपको करनी है, पढ़ाना है छोटे बच्चों को, छोटे से लेके आपका चौदह साल तक के जो बच्चे होते हैं उनको आपको पढ़ाना है। उसके बाद इनको ड्यूटी क्या आती है, उसके बाद जब इलेक्शन होते हैं, जैसे पाँच साल में इलेक्शन होते हैं, वैसे तो किसी भी देखिए किसी भी स्टेट में अगर आप primary teacher हैं, अगर आप यूपी में हैं तो आपको लगभग लगभग दो बार साल में, दो बार जो वो सॉरी पाँच साल में दो बार आपको चुनाव ड्यूटी करनी पड़ती है। अब कैसे, देखिए एक तो विधानसभा के चुनाव होते हैं, जैसे दो दो हज़ार बाईस में विधानसभा के चुनाव हैं, ठीक है, और फिर जस्ट 2022 के बाद दो साल बाद 2024 में जो है वो लोकसभा के चुनाव हो जाएंगे, ठीक है। तो इन दोनों में ही आपको करना पड़ेगा। इलेक्शन ड्यूटी में, इलेक्शन ड्यूटी में आपको क्या करना पड़ता है कि भाई आप बूथ पे जो है, बूथ पे जो अंदर जो बैठे रहते हैं, जो आप आपके सियाही लगाते हैं, या फिर जो आपका पूरा के पूरा बटन मतलब वहाँ पे आपको बताते हैं कैसे बटन दबाना है, आपको ये करना है, सारा के सारा वो आपकी जो इलेक्शन I card वगैरह जो होता है वो सबके सब जो चेक करते हैं कि हाँ आपका नाम है नहीं है, ये सब टीचर प्राइमरी टीचर्स के काम होते हैं, ठीक है। तो दूसरा आपका जो है जैसे आपका हो जाएगा, फिर तो जैसे इलेक्शन हो जाता है फिर वो police की ड्यूटी आ जाती है, फिर आपकी नहीं रहती। आपका काम है कि जब पोलिंग पोलिंग स्टार्ट हो और पोलिंग एंड हो, तब तक आपको अंदर बैठ के और सारे की सारी पोलिंग करानी है। सिक्योरिटी की जिम्मेदारी टीचर पर नहीं रहती है। इलेक्शन ड्यूटी हो गई आपकी, फिर हो गई सेंसस ड्यूटी। सेंसस ड्यूटी देखिए ऐसा होता है, देखिए सेंसस दस साल में एक बार आता है, ठीक है। जनगणना ड्यूटी जो होती है वो एक साल दस साल में एक बार आती है। तो दस साल में आपको एक बार जो है जनगणना ड्यूटी जो होती है वो पूरी तरीके से primary teacher पर डिपेंड होती है। इलेक्शन में तो देखिए police भी लगती है, पैरा भी लगती है और टीचिंग भी, टीचर्स भी लगते हैं और एडमिनिस्ट्रेशन पूरा लगता है। तो टीचिंग जो इलेक्शन ड्यूटी है वो तो डिफरेंट हो गया, लेकिन सेंसस ड्यूटी जो होती है, जो जनगणना ड्यूटी होती है, उसमें पूरी तरीके से जो है वो primary teacher का ही काम होता है। भाई डोर टू डोर जाना है आपको, सारी की सारी आपको इन्फॉर्मेशन निकालनी है। बहुत सारे बदतमीज लोग हैं जो इन्फॉर्मेशन नहीं देते हैं, बहुत बुरी तरह ट्रीट करते हैं, तो वो चीज़ भी जो है टीचर्स को झेलनी पड़ती है। तो ये तो हो गई आपकी सेंसस ड्यूटी। हाँ, लेकिन सेंसस ड्यूटी जो होती है वो दस साल में एक बार आती है, बार बार हर साल आपका नहीं आती है। हाँ, अगर जैसे कुछ जैसे जातिगत जनगणना का आपका जो है कास्ट बेस्ड जो आपका सेंसस होता है वो निकालना है तो वो भी हो सकता है आपसे निकलवाया जाए। फिर एक इनको ये और ड्यूटी होती है कि छः से लेकर चौदह साल तक के जो बच्चे होते हैं उनको जो है आपको आपका जो है उनकी पता लगाना है कि आपको एरिया बता दिया जाएगा कि इस एरिया में आप ये पता लगाइए कि छः से चौदह साल तक के जो कितने बच्चे हैं, कितने शिक्षित हैं, कौन स्कूल आ रहा है, कौन नहीं आ रहा है, सारी चीज़ें जो हैं आपके ऊपर आपको पूरा वो एक डेटा तैयार करना होता है। उसके बाद आपको B L A duty.
अब बीएलओ ड्यूटी, इलेक्शन ड्यूटी बहुत लोग सेम समझ रहे होंगे। इलेक्शन ड्यूटी मैंने आपको बता दिया कि इलेक्शन ड्यूटी में टीचर का क्या काम होता है। मैं बीएलओ ड्यूटी में ये होता है कि देखिए जो आप वोटिंग लिस्ट जो बनती है, वोटिंग लिस्ट में पूरी तरीके से primary teacher का ही काम होता है। वो आपका वही डोर टू डोर जाएगा, आपके I cards बांटना, आपके आपके मतलब एरिया में कौन से वोट वोटर जो है नए आए हैं, कौन से वोटर जो हैं चले गए हैं या फिर जो मर गए हैं उनको वोटिंग लिस्ट से उनका नाम काटना, उसकी रिपोर्ट भेजना, सारा कुछ जो होता है। बीएलओ ड्यूटी बहुत हेक्टिक जॉब होती है, तो वो आपको जो है आपको करनी पड़ती है। और बीएलओ ड्यूटी जो है ऑफिशियली जो है इनको, अगर बीएलओ ड्यूटी इलेक्शन का टाइम है, बीएलओ ड्यूटी चल रही है, तो आपका जो है पहले टीचिंग करो, उसके बाद बीएलओ ड्यूटी करो, ऐसा होता है। संडे बहुत लोग जो है संडे में अपनी बीएलओ ड्यूटी निपटाते हैं। तो ये एक इनका इनका ये पूरा पूरा एक है, आ, ये इतनी सारी इनकी जो होती है जॉब्स होती हैं। अब उसके बाद रही बात कंपैरिजन की। अब इसमें कंपैरिजन में मैं आपको ये बताना चाहूँगा, देखिए sub inspector की जॉब जो होती है वो थोड़ा सा आपकी ज़्यादा होती है। देखिए आप तो मैं अभी आगे बताऊंगा कि वर्किंग आवर्स कितने होते हैं, उस हिसाब से आपको पता लग जाएगा। उसी स्लाइड में हम लोग बात करते हैं कि कंपेरिजन क्या होता है इनके वर्क में। उसके बाद है Promotion. देखिए sub inspector जो होता है वो मैंने आपको video में बता रखा है कि सात साल की सर्विस, सात साल की सर्विस के बाद आप एलिजिबल हो जाते हो इंस्पेक्टर बनने के लिए। तीन स्टार लगाने के आप एलिजिबल एलिजिबल हो जाते हो, आप इंस्पेक्टर नहीं बनते हो। क्यों? क्योंकि भाई आपसे ऊपर भी बहुत सारे लोग हैं जो मेरिट में आपसे ऊपर आते हैं। अब जैसे मैं अभी लेटेस्ट एग्जांपल बताता हूँ, अभी कुछ इंस्पेक्टर्स का जो है वो, वो sub inspector से इंस्पेक्टर में उनको उनका जो है Promotion का टाइम आ रहा है। अब क्या है, अब जैसे मान लीजिए उन्नीस सौ बयानवे बैच इन्होंने उठाया। अब उन्नीस सौ बयानवे में जो है आपका एक बैच में मान लीजिए 2000 सब इंस्पेक्टर्स ने एक, एक साथ ट्रेनिंग करी। भाई किसी ने सीतापुर करी, किसी ने आपका मुरादाबाद में करी, किसी ने आपका उन्नाव में करी, तो ऐसे ऐसे करके टुकड़ों मेरठ में कर ली, तो ऐसे करके। लेकिन जब मेरिट बनती है तो एक ही बैच का पूरा मेरिट एक बार में बनती है, पूरा मेरिट जो है एक बार में बनती है। सारे ट्रेनिंग सेंटर्स की मेरिट एक बार में मिलाई जाती है। उसके बाद ये देखा जाता है कि कौन कौन ऊपर है कौन कौन नीचे, वो पूरी मेरिट रहती है आपका बोर्ड के पास। अब उसमें मान लीजिए जैसे आपको देखिए एक तो sub inspector, आपको इतना पता होना चाहिए कि जब भी हायर हम Promotion पे जाते हैं तब सीट कम होती है। देखिए इंस्पेक्टर की जो पोस्ट होती है वो ओनली आपका रैंकर होती है, आपके सीनियरिटी से आपको मिलती है, आपका डायरेक्ट एंट्री इंस्पेक्टर में नहीं है, डायरेक्ट एंट्री sub inspector में है या फिर सीधे डीएस में है। तो इसमें जो है इंस्पेक्टर में आपकी जगह कम होती है, ठीक है। अब मान लीजिए 2000 जो कैंडिडेट थे उन्होंने आपका पासिंग आउट करी। अब 2000 कैंडिडेट में शासन ने ये कहा कि ठीक है हम 200 इंस्पेक्टर बना रहे हैं, ठीक। अब 200 इंस्पेक्टर में क्या होता है कि आपकी जो सीनियरिटी बैठ रही है, आपकी ट्रेनिंग से लेकर ट्रेनिंग में आपने क्या काम किया, और दूसरा बहुत सारी सीएल आपका सीआर कैसा है, कैरेक्टर होल कैसा है, ये सारी चीज़ देख के टॉप के जो 100 लड़के होंगे वो उठा लिए जाएंगे।
टॉप के हंड्रेड लड़के उठा लिए। अब आगे कभी एक साल, डेढ़ साल में फिर टाइम आया, फिर जो 200 के नीचे 200 थे फिर वो उठा लिए जाएँगे। अगर आपका मान लीजिए नंबर जो है 1050 पे आ रहा है तो आप सोचिए आपका 10 साल 12 साल 15 साल में हो सकता है आप इंस्पेक्टर बने जाके। इसीलिए कहा जाता है कि ट्रेनिंग से लेके जब आप किसी भी विभाग में एंटर हो रहे हैं, खासकर police में, तो आप बहुत आँख ना कान खोल के आप जो है पूरा एकदम सारी अच्छी तरीके से आप सर्विस करिए। ट्रेनिंग को बहुत लोग मजाक में ले लेते हैं, जो आगे जाके एक ही बैच का इंस्पेक्टर बन जाएगा, आपके आपके ऊपर लीड करेगा, आगे आपको सल्यूट मारना करना पड़ेगा उसको। फिर जो है सात साल की सर्विस के बाद आप एलिजिबल हो जाते हैं इंस्पेक्टर के लिए, और फिर डीएसपी। डीएसपी लगभग ज़्यादातर को मैंने ये देखा है कि इंस्पेक्टर जो होता है वो sub inspector जो होता है डीएसपी अपने लास्ट टाइम में ही बनता है, बुढ़ापे में ही, मतलब लगभग जब सर्विस के तीन चार साल रह जाते हैं तभी डीएसपी बनता है। हाँ, अगर किसी ने sub inspector ही इक्कीस साल पे ले लिया तो वो भाई डीएसपी भी ले लेगा और एडिशनल भी ले लेगा। एडिशनल मतलब एक अशोक स्तंभ जो लगाता है कंधे पे, एडिशनल भी ले लेगा। बहुत एग्जाम्पल हैं ऐसे जिन्होंने sub inspector जो है एडिशनल तक गए, डीआईजी तक चले गए हैं, एसएसपी भी गए हैं, डीआईजी तक चले गए हैं। तो वो बहुत रेयर एग्जाम्पल होते हैं, ऐसा पॉसिबल बहुत मुश्किल से होता है। फिर आते हैं आपके असिस्टेंट primary teacher. अब असिस्टेंट primary teacher जो है वो आपका जब प्रमोट होता है तो तीन साल बाद वो भी एलिजिबल हो जाता है। देखिए यहाँ देखिए यहाँ वो सात साल बाद एलिजिबल हो रहा है, यहाँ प्राइमरी असिस्टेंट primary teacher तीन साल बाद एलिजिबल हो जाता है। और वो उसके पास तीन साल बाद मान लीजिए एलिजिबल हो गए और सीनियरिटी के हिसाब से मान लीजिए आपको पाँच साल में Promotion मिल गया, तो आप या तो प्राइमरी के प्रिंसिपल बन जाएंगे या जूनियर में असिस्टेंट टीचर बन जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद आपका फिर से Promotion जो है वो जूनियर प्रिंसिपल हो जाए, जूनियर का जो जूनियर जो स्कूल होते हैं उनका प्रिंसिपल पर आपका Promotion हो जाता है। SALARY में बहुत बड़ा इजाफा आ जाता है। SALARY मैं आपको बता रहा हूं कि आप धीरे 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 जो है sub inspector की SALARY इतने कम बढ़ती है, और टीचिंग में और SALARY का और sub inspector में SALARY का मैं बताऊं बहुत बड़ा डिफरेंस है। पूरी टीचिंग विभाग और एक police विभाग में सारा का सारा बिल्कुल डिफरेंट, एक बहुत बड़ा एक गैप है। बहुत ज़्यादा लीड कर जाता है एक टीचर जो होता है वो एक sub inspector या इंस्पेक्टर या किसी आ, किसी भी समकक्ष जो आपकी जॉब्स होती हैं उनमें बहुत ज़्यादा लीड कर जाता है आगे चल के, ठीक है। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, ये हो गया Promotion का। अब आते हैं हॉलीडे। देखिए कागजों में कागजों में sub inspector जो होता है एक मंथ की सीएल लेता है, मतलब कैजुअल लीव जिसको आकस्मिक अवकाश बोला जाता है, और दो महीने की ईएल होती है, मतलब एनुअल लीव। अब एनुअल लीव मतलब मैंने ईएल, बहुत लोग कहेंगे एएल होगा, इसका मतलब नहीं, police वाले इसको ईएल ही बोलते हैं, ठीक है कि मैंने अब इसमें क्या है, अब इसको समझ लीजिए। देखिए बहुत ज़्यादा रेयर चांसेस होते हैं जब तभी आप, जैसे सीएल तो ये होता है कि चलो ठीक है हमें मिल गई, ठीक है, और ईएल क्या होता है, ईएल थोड़ा सा आपको बहुत आपके सीन, ये सारी छुट्टी आपके सीनियर ऑफिसर पे डिपेंड करती है कि वो देना चाहता है या नहीं देना चाहता है। अगर कोई sub inspector है तो उसको छुट्टी जो है आपका सी सी ओ भी दे सकता है, एडिशनल भी दे सकता है, एसएसपी भी दे सकता है। लेकिन भाई मैं अभी भी बता रहा हूँ कि sub-inspector के लिए छुट्टी नाम की तो कोई चीज़ नहीं होती है। जो लोग बहुत था, ऐसे थानों में पोस्टेड हैं, और ख़ासकर मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि जो sub-inspector मान लीजिए किसी ट्रेनिंग सेंटर में है या एलआईयू में है तो उसको छुट्टी नहीं है, उसको छुट्टी है आराम से। ये साइड डिपार्टमेंट है। मैं बात कर रहा हूँ जो थानों में पोस्टेड है, जो चौकियों में पोस्टेड है सब इंस्पेक्टर्स, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, उनको छुट्टी नहीं है, बहुत मुश्किल होती है छुट्टी। क्यों? वर्क इतना इतना ज़्यादा वर्कलोड होता है, इतना ज़्यादा वर्कलोड होता है, एक एक sub-inspector पे पच्चीस पच्चीस तीस तीस विवेचनाएं होती हैं। मतलब विवेचना का मतलब किसी केस पे विवेचना कर रहे हैं आप, इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, पच्चीस पच्चीस तीस तीस, और उनमें आपको जो है जल्दी से आपका एसएसपी का ऊपर से डंडा पड़ता है कि जल्दी जल्दी करो, बहुत टाइम हो गया इनको, एक साल हो गया, डेढ़ साल हो गया। वो प्रेशर जो होता है ना, वो आपको जो है वो छुट्टी में आप लेने जाओगे, वो हाँ भाई इस केस का क्या हुआ सर, बस ऐसे दो दिन की छुट्टी चाहिए थी और सर ये आ, थोड़ा सा रह गया, नहीं यार पहले संभाल इसको कर लो यार, ऊपर से बहुत प्रेशर है, आप क्या करोगे वहाँ पे। इसीलिए police में जो है सुसाइड जो है बहुत ज़्यादा है, क्योंकि प्रेशर बहुत ज़्यादा रहता है। दूसरा सपोर्ट नहीं है एक दूसरे को। उसके बाद क्या है कि जैसे दो एक महीने की सी एल हो गई, दो महीने की एल हो गई, देखने में बहुत सुनने में बहुत हो रहा है, लेकिन आप किसी भी sub-inspector वगैरह से पूछ लीजिए कि भाई कितनी मिली तुम्हें, तो वो अपनी सी एल ही खत्म नहीं कर पाता है, इतनी कम छुट्टियां मिलती हैं। अब आपको देखेंगे यार मेरे पड़ोस में तो एक अंकल जी हैं यार, वो तो हर महीने आ जाते हैं यार, तो यार वो उसके एक, एक police में एक, एक वर्ड है डग्गा मारी, तो वो भी एक चीज़ होती है कि आप जो है अपने लोकल एस एच ओ को या फिर किसी को बता के आप आ गए घर पे कि भाई ठीक है मैं एक दिन में आ जाऊंगा, ज़रा काम है, आपने ऑफिशियल छुट्टी नहीं ली है लेकिन आप आ गए हो, ये चलता है खूब। क्यों? जब नहीं है यार इमरजेंसी है, जाना है तो फिर क्या करोगे, यही करना पड़ेगा। असिस्टेंट primary teacher क्या होता है, चौदह सी एल मिलती है साल में, कैजुअल लीव चौदह है, अब आप कैसे भी ले लो। उसके बाद है वन मंथ की आपकी जून में जो समर वेकेशन होती है, वन भी होती है, डेढ़ महीने की भी जाती है, एक महीने की भी जाती है, ठीक है। तो इतना ये जो है इनका ये ऑफिशियल है primary teacher का। आप चौदह सी एल में क्या है कि आपको जो है प्राइमरी जो अपने जो हेड टीचर होती हैं, ये आपको ऊपर से नहीं लेना होता, जो आपके प्राइमरी स्कूल में जो हेड टीचर हैं बस आपको उनको, मतलब मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं वो तो फ़ोन पे बता देते हैं कि सर मैं आज नहीं आऊँगा, मेरी छुट्टी चढ़ा देना, ऐसा भी होता है उसमें। तो बहुत लीनियंसी है इस चीज़ को लेके, सपोर्ट ठीक ठाक रहता है उसमें। अब कुछ जगह अपवाद हो, वो अपवाद तो हर जगह होते हैं। तो ये आपका टोटल हॉलीडे का सीन हो गया। अब उसके बाद हम आगे चलते हैं, वर्किंग आवर। वर्किंग आवर क्या क्या होता है? देखिए sub-inspector twenty four seven आपको जॉब करनी है, अपने दिमाग में बिल्कुल फिट कर लीजिए, चौबीस घंटे की ड्यूटी रहेगी रहेगी रहेगी, ठीक है भाई। आप मान लीजिए जैसे सुबह आप उठे, ठीक है, छः बजे उठ गए, ठीक है, छः बजे उठने के बाद क्राइम का कोई टाइम नहीं होता है, क्राइम किसी भी समय हो सकता है। आपके क्षेत्र में अगर क्राइम हुआ है तो आपको जाना पड़ेगा। बड़ा क्राइम हुआ तो सीनियर ऑफिसर्स आएंगे, उनसे पहले आपको पहुंचना पड़ेगा। तो आप गए भाई, अपना पूरा चले गए, तो मतलब वहाँ गए, वहाँ आपने इन्वेस्टिगेट किया, देखा आपने कि क्या भाई कितने लेवल का क्राइम है, ऊपर सीनियर को खबर करी है सर ऐसे ऐसे बात है, ये वो इन्वेस्टिगेशन चालू हुई, एफआईआर हुई, जो भी है धरपकड़ चालू हुई। मतलब कुल मिला के इतनी ज़्यादा आपका टाइमिंग का हिसाब ये है कि अगर आपको छुट्टी है, बुखार है, खांसी है, परेशानी है, उसमें भी आपको जो है आप ये सोचोगे यार आप छुट्टी लेके कहाँ जाऊँ यार, बहुत रिमोट में, मतलब आप रहने वाले मेरठ के हो, आपकी पोस्टिंग हो रखी है सीतापुर और आपका खीरी बॉर्डर पे, आप क्या सोचोगे यार मुझे जाने जाने में यार टाइम लग जाएगा, इससे अच्छा यही थाने पे ही मैं थोड़ा रेस्ट कर लेता हूँ, थोड़ी दवाई लोकल कहीं दवाई ले ली, दवाई लेके मैं थाने पे रेस्ट कर लेता हूँ। तो कुल मिला के मतलब ये है कि टाइमिंग कुछ भी नहीं है जॉब की, आप जॉब में करे ही रहोगे, ठीक है ना, आपकी टाइमिंग कोई नहीं है। आपको रात में दो बजे भी जाना पड़ सकता है, आपको रात में तीन बजे भी जाना पड़ सकता है और बारह बजे भी जाना हो सकता है कि आप रात की न, आप जो है पेट्रोलिंग करके दस ग्यारह बजे आप आएँ, ठीक है, और उसके बाद आप आएँ तुरंत वर्दी उतारें और खाना जैसी खाना खाएँ तो हो सकता है एकदम कॉल आ जाए कि सर वहाँ पे जो है मर्डर हो गया है या सर वहाँ पे एक जो है लूटमार हो गई है। आप तुरंत जो है खाना छोड़ना पड़ेगा और तुरंत आपको जा रवानगी लेनी पड़ेगी। क्यों भाई, वहाँ से आपको साक्ष्य भी तो बटोरने हैं ना, जब तक लोकल भीड़ आए वहाँ छेड़खानी करे वो जो है क्राइम सीन से, तो इससे पहले आपको पहुंचना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें जो हैं बहुत ज़्यादा होती हैं। सीनियर्स का बहुत बहुत ज़्यादा प्रेशर रहता है कि हर समय आपको जो है अकाउंटेबिलिटी एक तरीके से बहुत ज़्यादा एक टेंशन का माहौल रहता है कि यार ये कोई क्यों आपको ऊपर बताना पड़ेगा ना सारी चीज़ें, ऊपर आपको बतानी पड़ेंगी। लेकिन टीचिंग में क्या होता है, अब टीचिंग में प्राइम इसका जो वर्किंग आवर होते हैं, एक अप्रैल से लेकर तीस अप्रैल तक आपका आठ से एक जॉब जॉब करनी है आपको, ठीक है, मतलब पाँच घंटे की। उसके बाद आपको एक अक्टूबर से लेके इकतीस मार्च तक, एक अप्रैल से लेकर तीस सितंबर तक आठ से एक और एक अक्टूबर से इकतीस मार्च तक नौ से तीन, ये आपकी हो गई। तो लगभग छः घंटे की आपकी सर्दियों में हो गई और पाँच घंटे की आपकी गर्मियों में हो गई, ये हो गई। मई में कभी कभी ऐसा होता है कि आठ बजे से लेकर साढ़े ग्यारह बजे तक ही स्कूल चलते हैं मई में, कभी कभी वो गवर्नमेंट के ऊपर है कैसा वो कर रही है। तो सीधी सी बात है, primary teacher की जॉब क्या है, आप अपनी फैमिली भी देख सकते हो, आप अपने माँ बाप को भी देख सकते हो, आप अपनी जो भी प्रॉपर्टी है, खेती बाड़ी जो भी कुछ है सब कुछ देख सकते हो, और अपनी आप साइड में आप एक तरीके से आप जॉब भी कर सकते हो। तो बहुत सुकून की नौकरी है, बहुत मतलब आ, कोई इसमें कोई प्रेशर वाली बात नहीं है। आप थोड़ा थोड़ा अकाउंटेबिलिटी बढ़ी है भाई, वो धीरे धीरे और बढ़ती चली जाएगी। आपको बच्चों को पास वगैरह ये सब चीज़ें देखी जाती हैं, लेकिन अभी भी उतना नहीं है जितना police में है। police में जो है अभी भी police में बहुत ज़्यादा ये चीज़ है। primary teacher में क्या है, primary teacher में आपको किसी के प्रति अकाउंटेबल नहीं रहना है, आपको किसी को जवाबदेही नहीं रहनी, आपको नॉर्मल अपने बच्चे पढ़ाने हैं, अपनी बात क्लास को आपको पास कराना है, सिंपल है। लेकिन दरोगा में क्या है, दरोगा में भाई आपको हर चीज़ को दे, क्यों मैंने बोला ना दरोगा एक की है, उस वो एक चाबी है, मतलब एक बहुत बड़ी कड़ी है, वो वो जोड़ रही है हर तरीके से। तो समाज भी उस पर प्रेशर डाल रहा है और सीनियर भी उस पर प्रेशर डाल रहे हैं, डिपार्टमेंट भी उस पर प्रेशर डाल रहा है। अब उसको मैनेज करना है कि किस तरीके से आपको आ, कैसे आपको जो है अपना जॉब भी करनी है और अपनी फैमिली वगैरह भी देखनी है। अब जैसे यहाँ पर क्या है, यहाँ पर एक कॉमन क्वेश्चन उठता है, जैसे बहुत सारे लोग ये कम ये करते हैं कि अरे सर दरोगा की ऊपरी इनकम पता है कितनी होती है? अरे यार ऊपरी इनकम कोई फिक्स तो नहीं होती ना, और ऊपरी इनकम ऐसा तो नहीं है कि आप थाने में गए और आपने ऊपरी इनकम लेनी शुरू कर दी। इसमें रिस्क कितना होता है आप देखिए ना, एंटी करप्शन वाले दस दस हज़ार रुपये लेते हुए sub inspector को पकड़ते हैं, फिर उन sub inspector का होता क्या है, बहुत बुरा हाल होता है उन सब इंस्पेक्टर्स का। डिपार्टमेंट से भी गए, आपका जीपीएफ भी गया, आपका सब कुछ चला गया यार। सोसाइटी से आपकी सोसाइटी में सबको पता है कि सारे सब लोग थोड़ा बहुत थाने पे थोड़ा बहुत पैसा सब लोग लेते हैं सारे डिपार्टमेंट में सब। और police क्यों, आप करप्शन इंडेक्स देखेंगे कभी कभी तो police में आपका दस बारहवें नंबर पे आपका वो आएगा, उससे बहुत बड़े बड़े चोर बैठे हुए हैं ऊपर अलग अलग डिपार्टमेंट्स में। तो कुल मिला के मतलब ये है कि police जो है, पैसा मैं मानता हूं कि हाँ कभी-कभी चीज़ें जो हैं वो करप्शन की तरफ चली जाती हैं, लेकिन ये आप नहीं कह सकते कि नहीं थाने पे जाएंगे तो भैया आपका ऐसा है कि बयालीस हज़ार आपकी SALARY रहेगी और फिक्स आपका वो इनकम इतनी ऊपर की रहेगी। उसमें रिस्क कितना लगा रहता है, बहुत रिस्क रहता है, और रिस्क की भरी ज़िंदगी हर कोई नहीं करता है। चलिए ठीक है, थाने चौकी पे sub inspector, जो sub inspector जो है ट्रेनिंग सेंटर में बैठे हुए हैं या अलग अलग जगह बैठे हुए हैं, वो भी तो अपना, वो तो SALARY से अपनी अपना जो है सारी की सारी, बहुत सारे डिपार्टमेंट है ना, police में भी बहुत सारे विंग्स हैं, उनमें भी चाहते हैं। तो कुल मिला के यह है कि आप इस चीज़ से कंपेयर नहीं कर सकते हो कि उसमें SALARY ज़्यादा है और उन सॉरी उसमें जो है ऊपर इनकम ज़्यादा है, इस वजह से दरोगा दरोगा जो है अच्छी है। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। वो 24 घंटे नौकरी कर रहा है, 24 घंटे नौकरी कर रहा है वो। और मतलब कुल मिला के यह है कि जॉब आप देखिए ना, वो अपने परिवार को नहीं देख पाता एक एक डेढ़ डेढ़ महीने तक, अगर बहुत ज़्यादा प्रेशर है नहीं देख पाएगा वो। आप किसी रिमोट एरिया में आपकी पोस्टिंग है, मान लीजिए आपका सीतापुर में मान लीजिए आपका शहर है या फिर कानपुर शहर है, तो कानपुर में शहर में ही तो थोड़ी ना आपकी पोस्टिंग होगी। हो सकता है कानपुर पूरा डिस्ट्रिक्ट का लास्ट को ना आपका साठ पैंसठ किलोमीटर पड़ता हो, आपकी वहाँ पोस्टिंग कर रखी हो, तो आप फैमिली कहाँ रखोगे अपनी? और एक समय पे आके, जब एक समय पे आके आपको एक फैमिली अपनी जो है किसी ना किसी शहर में तो आपको उसको जमाना पड़ेगा ना, वहाँ घर वगैरह सब कुछ बनाना पड़ेगा ना। कब तक आप सारे सारे शहर लेके ले घूमेंगे? और अगर आपकी किसी शहर में गांव में पोस्टिंग है तो आप डेली अप डाउन करोगे, पॉसिबल ही नहीं है। कोई केस हुआ तो कौन जाएगा एकदम शहर से तुरंत उठ के। तो ये सारी चीज़ें प्रैक्टिकली ग्राउंड पे देखी जाती हैं। लेकिन असिस्टेंट primary teacher के साथ ऐसा कुछ भी नहीं है, उनको फिक्स अपनी जॉब करनी है, एक बजे के बाद दुनिया इधर से उधर हो जाए, उनको स्कूल से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। ये सारी चीज़ें देखी जाती हैं। अब बात करता हूँ मैं यहाँ पे अगली जो इसमें मैं बात करता हूँ कि कौन सी जॉब आपको करनी चाहिए। देखिए शांत की नौकरी चाहिए, शांतिप्रिय नौकरी चाहिए, बिल्कुल एकदम। आपको अपनी फैमिली देखनी है, सब कुछ नॉर्मल, माँ बाप सब कुछ देखना है, एक सिंपल ज़िंदगी जीनी है, तो आप जो है primary teacher की नौकरी कर सकते हो। अच्छी नौकरी है, टाइमिंग बढ़िया है, सब कुछ ठीक है उस जॉब में, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। दरोगा की नौकरी क्या है? दरोगा की नौकरी यार वही बंदा है जो रफ एंड टफ हो, मेंटली रूप से और फिजिकली रूप से। बहुत रफ एंड टफ जॉब है। मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी। अब मैं एक इंसिडेंट भी बता देता हूँ कि बहुत सारे लोग मजबूरी में कैसे sub inspector या police की जॉब में जाते हैं। देखिए, कभी हमारी सोसाइटी जो है वो ऐसी स्ट्रक्चर बना रखा है इसका कि आदमी एक जो नॉर्मल आदमी है, एक ऊंचा आदमी उसको दबाने की कोशिश करता है। एक इंसिडेंट ऐसी मैंने मेरे उसमें आया कि एक भैया थे, वो अच्छा खासा प्राइवेट सेक्टर में जॉब कर रहे थे। जॉब कर रहे थे तो उनके साथ क्या हुआ कि उनके फादर जो हैं वो उनकी डेथ हो गई, police में ही थे वो, उनके फादर की डेथ हो गई और वो अपना अच्छा खासा किसी बहुत बड़ी कंपनी में जो है वो इंजीनियर इंजीनियर थे, जॉब कर रहे थे वो। अच्छा खासा सत्तर अस्सी हज़ार रुपये के करीब उनका सैलरी थी। और अचानक क्या होता है, जैसे उनके फादर की डेथ होती है तो उनके जो है परिवार वाले उन पे चढ़ जाते हैं भाई के ज़मीन संबंधी विवाद हो जाते हैं। बाबा भाई पिताजी मर गए, अब उसके बाद चाचा ताऊ और परिवार वाले जो थे वो सब वो सारी की सारी फैमिली जो आपकी आ, जो ज़मीन थी उसको कैप्चर करने की कोशिश करते हैं। तो वहाँ पर जो है आदमी मजबूर हो जाता है कि यार काश आज मैं अगर police में होता ना तो ये इतनी हिम्मत नहीं कर पाते। फिर क्या हुआ, फिर वहाँ पर यह हुआ कि उन भैया ने जो है वो जॉब छोड़ी, उसके बाद वो sub inspector में आए वो, और sub inspector में आने के बाद जो है फिर उन्होंने करी, तो इस सब तब उनकी ज़मीन बच पाई। इसीलिए कहावत भी कही जाती है कि हर घर में जो है एक police वाला, एक डॉक्टर और एक वकील होना चाहिए। ठीक है, इतना तो नहीं, लेकिन हाँ सोसाइटी में आप देखते हैं कि police वाला तो एक होना चाहिए, क्योंकि मैंने क्या ना फर्स्ट क्विक रिएक्शन police ही करती है और कोई डिपार्टमेंट क्विक रिएक्शन नहीं करता है। चाहे अच्छी चीज़ हुई हो, चाहे समाज में बुरी चीज़ हुई हो, सब में पहला रिएक्शन police का होता है। इसलिए police की जॉब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है आज के टाइम पे, और ज़्यादा आगे आगे आने वाले समय में और ज़्यादा हो रही है। police की जॉब में रिस्क बहुत ज़्यादा है, दंगे में हो सकता है आप मारे जाएँ। दिल्ली में देखिए आप, दिल्ली में जो दंगा हुआ अभी जनवरी में, फरवरी में, उसमें police वाले मारे गए। हो सकता है आप police आप मारे जाएं। कोरोना से बहुत सारे police वाले मारे जा चुके हैं अभी तक, है ना। तो बाकी आप देख लेना, टीचर्स जो हैं अभी जॉब कर रहे हैं कि नहीं कर रहे जॉब, वो अपने घर में बैठे हुए हैं आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है, और सैलरी भी आ रही है, कितनी जो है सही बात है। तो बहुत सोच समझ के। और दूसरा, जैसे दो तीन टाइप के कैंडिडेट्स होते हैं। एक तो वो होते हैं जिनका ड्रीम होता है कि नहीं मुझे डबल स्टार अपने कंधे पे लगाने हैं, मुझे police की ही जॉब करनी है। दूसरे वो लोग होते हैं जो मजबूरी में ज्वाइन करते हैं कि यार बहुत प्रेशर है, परेशान कर रहे हो। खासकर ये ग्रामीण क्षेत्र में बहुत ज़्यादा होता है। जो लोग लड़के ग्रामीण क्षेत्र से संबंधित हैं वो खुद जानते होंगे कि कितना ज़्यादा प्रेशर होता है गाँव में, किस तरीके की पॉलिटिक्स होती है।
और तीसरे वो लोग होते हैं जो कि एज अ जॉब की तरह इसको लेते हैं कि ठीक है यार आई है वैकेंसी भर देते हैं, हो गए तो ठीक है कर लेंगे। ऐसे कुछ बहुत सारे लोग इस तरीके से होते हैं। तो जो लोग जो हैं खुद स्वेच्छा से करना चाहते हैं, जिन लोगों का ड्रीम है, वो तो बहुत बढ़िया है। दूसरा मैंने आपको बताया ना कि police एक ऐसी जॉब है जिसमें समाज सेवा आप जी भर के कर सकते हैं, जी भर के आप समाज सेवा कर सकते हैं। लेकिन हो सकता है कि समाज सेवा के साथ साथ आपको खुद को भी देखना। बहुत सारे police वाले आपने देखा होगा कि लोकल पॉलिटिक्स में मारे जाते हैं, ठीक है ना। ज़्यादा ईमानदार हैं तो भी आप खतरा है डिपार्टमेंट, वो आप समाज के लिए भी खतरा है, डिपार्टमेंट के लिए भी खतरा है। तो बहुत सारी चीज़ें चीज़ें जो हैं वो हैं। बाकी अगर कभी भी आपको आपकी लाइफ में कोई अगर कोई sub inspector जो हो जिसने अपनी लाइफ के 10-15 साल 20 साल अगर sub inspector में बिताए हैं, आप उससे पूछना कि किस तरीके की नो जॉब होती है। सब लोग बाद में जाके एंड में जाके 10-15 साल की सर्विस के बाद सब लोग सोचते हैं यार आप साइड में हो जाएं, कहीं एल I you join कर लें या किसी अकेडमी में चले जाएँ, एस I teacher के रूप में पढ़ाएं जाके बच्चों को, अलग अलग हो जाएं। प्रेशर की जॉब है। सोसाइटी आजकल क्या, आजकल देखते हैं आपकी, आ, मैंने आपको बताया ना कि जैसे जो लोग ये कहते हैं कि करप्शन बहुत ज़्यादा करते हैं police वाले, लेकिन आप ये सोचिए ना कि आजकल के IT के टाइम पे, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, मोबाइल्स के टाइम पे आप हर चीज़ की तो वीडियो बन जाती है आजकल, तो बहुत रिस्की जॉब हो गई है, ठीक है ना, बहुत रिस्की जॉब हो गई है। तो दोस्तों ये जो था मेरा पूरा एक एनालिसिस था जो कि मैंने बहुत सारे लोगों से पूछ के उनके पूरा क्या क्या चीज़ें प्रैक्टिकल ग्राउंड पर होती हैं उसके बाद मैंने ये वीडियो बनाई है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों sub inspector की जो है क्लासेस हमने धीरे धीरे अपनी चालू कर दी हैं, कॉन्स्टिट्यूशन की हमने चालू कर दी हैं, मॉडर्न हिस्ट्री की हमने चालू कर दी है, हिंदी की चालू कर दी है। तो अगर जो अभी वैकेंसी आएगी तो उसमें अगर आप सोच रहे हो तो आप जो है ज़रूर उन वीडियोज़ को देखिए। धन्यवाद।